आज जो एक वीडियो में आप लोगे लेकर आए हूँ ये वीडियो है आई-टी के फिल्ड में इसे बोलते हैं इन्फॉर्मेशन टेक्नोलोजी इस फिल्ड में आपका अपिसी को कैरेर बनाना है तो उसके रिकार्डिंग अगर हम बात करेंगे आज कि आई-टी के फिल्ड मे करें लिए कौन बोल से पोड़ सकते हैं कौन बोल से कर सकते हैं कौन बोल से इसकल्स है जो आपको रिक्वार्ड है इस आई-टी के छेत्र पे आगे बढ़ने के लिए ठीक है और आई-टी का फिल्ड होता क्या है इसमें किस तरीकी जॉब्स निकलती है कहां-गां आप्शन हैं इंडिया में इसके लावा अबरॉड में तो इन सारे कुछ चीजों को पर मैं आज बात करना ही कुशिश करूँगा तो इस वीडियो को एंट तक देखिएगा अबर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस जबरूर लाइक करिएगा शेयर करिएगा और सब्सक्राइब तो स्टाट करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं इती फील्ड की सो इती फील्ड से को थे इंफर्मिशन टेक्नोलोजी एक बहुत बड़ा एरिया है आज के जमाने में जहां हर चीज जो है इंटरनेट बिल्स हो गई है आपने देखा होगा हर चीज ऑनलाइन है पहले आपन आज कि आछ तो इक होगते हैं जहीं पास होती थी इसके निए समेंथ से क्लें अटियार करें अपने और से क्लें करिए तो इसे हम बोलते हैं information technology तो हर चीज इंटरेट बेस्ट हो गई है ठीक है हर चीज वेबसाइट बेस्ट हो गई है सब चीज का काम वेबसाइट में हो रहा है हार का अपनी अपनी वेबसाइट बना रही है ठीक है तो इन सारे फील्ड में इसको कलेक्टिवली बोलते हैं information technology इस information यारे के सूच रहा और technology which is based on information और information जिस technology के थूप पास होता है अब इस फील्ड में कौन लोग जा सकते हैं तो मैं आपको बता हूँगा कि जिन लोगों ने इंतर्मीडियेट में mathematics लीड है ठीक है जिनका options PCM रहा और physics, chemistry, math तो जनरली जो math के students है वो इस फिल्ड में अपना career बनाते हैं आगे जाते हैं तो जैसे कि इसके लिए कुछ courses हैं जो बता हूँगा graduate courses जिसे बोते हैं graduation courses जो 12 के बाद होते हैं जैसे कि एक course होता है आपका bachelor of computer applications जिसे बोते BCA ठीक है तो जितना भी computer applications का काम है जितना भी computer से related काम है ठीक है वो सारा होता है आपका BCA ठीक है तो BCA course है साब करके जानकारी लेगे skills लेगे और आप आगी इस फिल्ड में आगी जा सकते हैं सिमिलरली एक engineering course होता है इसे बोते हैं BTEC तो इसके ब्रांच होती है इसे बोते है computer science तो BTEC computer science वाले और BTEC CSIT इसे बोते हैं इसे करके भी आप इस फिल्ड में आगे जा सकते हैं इस फिल्ड में बहुत अच्छा future बना सकते हैं कुछ लोग BCA के बाद master security से बोते हैं mca करते हैं master of computer applications similarly BTEC के बाद एक कोस्ता है mtech से बोते master of technology तो कोई जो लोग और आगे पढ़ना चाहते हैं इस फिल्ड में और information लेना चाहते हैं और जाता skills लेना चाहते हैं तो वो लोग आगे courses mtech और mca करते हैं तो आप BCA करके भी या BTEC करके भी आप जो है अच्छी job पा सकते हैं तो यह तो मैंने बताया अब इस course में होता क्या है क्या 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 चीज़ आपको पढ़ना पढ़ जितने भी coding होती है यह प्रोग्रामिंग होती है ठीक है उसके बेस पे ही सारे जितने में सॉफफ़ेर थे हैं जाकर आप नहीं पैंक में जाएंगे तो जैब बैंक में आपने ATM दूस करते हैं या जहां भी ATM नगे होते हैं तो ATM के अंदर जो system चल रहा होता है उसम करते हैं यह सारा क्याम जो है यह सब BCA वाले MCA वाले BCA करके आते हैं या VTEC Mtech करते हैं कि तो यह कुछ courses है मैंने इन जर्रेल बताएं इसके लगे कोर्स का B.Sc. IT Bachelor of Science in Information Technology कुछ universities B.Sc. IT भी करते हैं तो almost syllabus सब्का सेव रहता है लेकिन जो VTEC Computer Science करते हैं तो इसमें काफी ज़् सब्सक्राइब करते हैं तो VTEC वालों को पहले preference दी जाती है VTEC Computer Science वालों को ठीक है तो यह तो एक मैंने कुछ जनरल बात बताई की सीए VTEC के बारे में अब जॉब्स कहां कहां निकलती है इस फीड में जैसे मैंने बताया website developers है या आपके software engineers है database managers है कितना बेटा होता है जितना भी information होती है उसको manage करना ये भी सारा handle करना manage करना ये पी एक काम होता है इसके लिए करना पोस्त निकलती है ठीक है और software developer मैंने बताया है software develop करना coding करना programming कर आजकल बहुत सारी programming languages आ गई है जैसे की आर है python है इन सारी languages पे काम होता है और ये language जो होती है computer के भाशा में कहते हैं जो भी आप program लिखते हैं जो भी computer के program बनाते है तो इसके पीछे कोई ना कोई एक language होती है computer की भाशा इससे बोलते है computer जिस भाशा में आपके instruction को समझता तो इसे हम बोलते हैं language, आज कर देहाऊगा आपने आर एक language है, Python है, पहले चलती है C++, C, Java, तो ये सारे चीज़ें आपको इस field में सिखा जाती हैं, तो इन सब को आप सीख लेते हैं, और अच्छे से इनको skill के तरुर पर, एक skill person के तरा market भी जाते हैं, तो आपको बहुत अच ब्रॉड में भी यानि कि फॉरंट कंट्रीज में भी बहुत अच्छे पैकेजिस के साथ उन्पों ठालिये जाता है तो यह तो बात हो गई करना होगा और आप यहां से कर लेते हैं तो आपका फ्यूचर बहुत स्ट्रॉग है आपने दिखाओ इंद्विया की कंपड़ी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट आपने किनान सुना होगा प्रशूर रस्ती है ठीक है तो इस तरीके से आगर आप यहां सपोर्स करते हैं इसके अलावा बिट्स प्लाणी है बिट्स मेसरा है यहां से आप करके जाते हैं तब यहां आप करना चाहते हैं तो जैसे कि एम यू है अलीगऱ मुष्लिभ यूविवरस्टी बनारव सिंदु यूविविवर्स्टी जामिया जावाला लेर यूविवश्टी दिल्ली उनियुवरस्टी दिल्ली शुटाले से बोलते हैं ठीक है तो यहां से करके भी आप आगे इस फिल्ट आपना कहरेर बना सकते हैं तो इंडिया में जो जॉब्स के प्रॉस्पेक्स हैं इसके लाबा अबरोर्ड में इस प्रेस्पिक लिए अगर बात करने में स्पेन है आपका स्वीडन है स्वीडन है और आपका ऑस्ट्रेलिया है इंग्लेंड है यह कुछ एरिया है जहां पर यह सॉप्वेर सा काम बहुत हाई रहने तो अगर किसी को इस प्रेट में अपना कैरेर बना रहा है तो 12 में मैस होना चाहिए बीसी कर ले या बीटेक कर ले या एमसी कर ले ठीक है यह करके आप आगे अच्छा कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो जरूरू इसको लाइक करिए अगर कोई आपको डाउल रहाता है तो आप कमेंट में लिखके पूछ सकते हैं ठीक है अगर कोई भी किसे जरी कंफूजन आप उसे कमेंट बॉक्स में जाके मैसेज करके पूछ सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो जरूरू